कैसे ऑप्शन को चूज करना है, कौन सी गलतियां आपको ऑप्शन चूज करते टाइम नहीं करनी है, ऑप्शन का क्या इंपॉर्टेंस होता है, अगर आप दो से तीन ऑप्शन में कंफ्यूज हो तो उनमें से कैसे डिसाइड करें कि मैं इसी को चूज करूं, टॉप सेवन ऑप्शन सब्जेक्ट कौन से हैं। In this video we will discuss how to choose optional for UPSC preparation. Option को चूज करना बहुत ही क्रिटिकल डिसीजन होता है और ये सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन में से एक माना जाता है। एक ही डिसीजन मिलता है उसको भी स्टूडेंट गलत चूज कर लेते हैं। अगर आप किसी गलत ऑप्शन को चूज करते हैं तो आपका एक साल, दो साल, तीन साल, चार, पांच साल बर्बाद हो सकते हैं। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। जय future officers, my name is Bijendra Singh, welcome to KGM mission. तो सबसे पहले पॉइंट का बात करते हैं, what is the importance of option subject in UPSC preparation. Option का इंपॉर्टेंस जाने से पहले UPSC का जो स्ट्रक्चर है उसके बारे में देख ले रहे हैं। जैसे कि आप जानते हो थ्री स्टेज होते हैं, आपका प्रीलिम्स, एक आपका मेंस, एक आपका पीटी यानी पर्सनलिटी टेस्ट, ठीक है, जिसको इंटरव्यू बोलते हैं। प्रीलिम्स में आपके दो पेपर होते हैं, एक आपका जीएस का, एक सी सेट का, दोनों ही आपके ढाई ढाई सौ मार्क्स के होते हैं। और सी सेट का जो होता है वो तो क्वालिफाइंग होता है, लेकिन जो आपका जीएस का होता है ये आपका मेरिट का होता है। इसी के बेसिस पर आप मेंस में जाते हो। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी होगी कि इन दोनों के मार्क्स फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ते हैं, तो प्रीलिम्स का कोई इंपॉर्टेंस नहीं होता है फाइनल मेरिट में। बात करते हैं मेंस की, तो मेंस में आपके जीएस के चार सब्जेक्ट होते हैं, सारे ढाई ढाई सौ मार्क्स के होते हैं, तो ढाई सौ इंटू चार वन थाउजेंड मार्क्स इसके हो जाते हैं, ठीक है। ऑप्शनल के आपके दो पेपर होते हैं और ये भी ढाई ढाई सौ मार्क्स के होते हैं, तो ये आपका फाइव हंड्रेड का ये हो गया, ठीक है। ऐसे का आपका एक पेपर होता है, ये ढाई सौ मार्क्स का होता है, ये ढाई सौ ये हो गया। एंड नेक्स्ट ये आपके तीन तीन सौ मार्क्स के होते हैं, ये भी क्वालिफाइंग होते हैं, इसके बारे में डिटेल में बात नहीं कर रहे हैं। ये बात करते हैं कि फाइनल मेरिट कैसे बनती है। तो फाइनल मेरिट जो इंटरव्यू के लिए जाती है वो इसमें से जाती है, यानी सेवनटीन हंड्रेड फिफ्टी इतना बैठता है, जिसमें से आपके इंटरव्यू की कॉल आती है। अगर खाली ऑप्शन ऑप्शन का वेटेज देखें तो ऑप्शन आपका फाइव हंड्रेड मार्क्स का होता है और सेवनटीन हंड्रेड फिफ्टी में से देखेंगे तो करीब twenty eight point five percent आता है, मोटा मोटा तीस परसेंट कह सकते हो। तो ये तो आपका ऑप्शनल का और UPSC के जितने भी पेपर हैं उनका मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन बात करते हैं क्या इंपॉर्टेंस है। तो देखिए इंपॉर्टेंस में अगर आपको वन वर्ड में बात खत्म करें, जितना अच्छा ऑप्शन आप चूज करेंगे, जितना हाई स्कोरिंग होगा, जितने आपके मार्क्स ज़्यादा होंगे, उतने ही आपके इंटरव्यू कॉल आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसको हमने बहुत क्लियर वर्ड्स में इसलिए बताया था कि आप बड़े आसानी से समझ जाएं। क्यों? क्योंकि देखिए जीएस में जितने भी टॉपर्स के मार्क्स होते हैं लगभग सेम होते हैं, ठीक है, 400 के आसपास होते हैं, थोड़े बहुत आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन जो बड़ा जो डिफरेंस क्रिएट करता है वो आपका ऑप्शनल ही होता है। तो अगर आपने एक अच्छा ऑप्शन चूज़ किया है, उसमें अच्छे मार्क्स आए हैं, तो उतने ही आपके चांसेस बढ़ जाएंगे इंटरव्यू कॉल आने के, ठीक है। इस चीज़ को आप समझ के चलना। और एक आपका एथिक्स का और एक एसे का और एक आपका ऑप्शनल, ये तीन फैक्टर ही ऐसे होते हैं जो आपके मेंस को क्रैक करके मेंस क्रैक होगा और इंटरव्यू के लिए कॉल जितनी जल्दी आएगी। इस चीज़ को आप समझ लेना। आपने ये तो देख लिया ऑप्शन सब्जेक्ट का कितना बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है UPSC की प्रिपरेशन में। अगर आपके ऑप्शन में अच्छे मार्क्स हैं, एसे में अच्छे मार्क्स हैं, एथिक्स में अच्छे मार्क्स हैं, तो इंटरव्यू में कॉल आने के उतने ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। उतने ही आसानी से आप UPSC मेंस को क्रैक कर सकते हो और इंटरव्यू कॉल आ सकती है।
अभी जनवरी का टाइम चल रहा है, आपने लगभग 2023 वाले एस्पिरेंट उन्होंने तो ऑप्शन चूज कर लिया होगा, प्रिपरेशन भी धड़ाधड़ चल रही होगी। अगर आप 2024-25 के एस्पिरेंट हो और आपने ऑप्शन को चूज नहीं किया है, या आप 23 के भी एस्पिरेंट हो, ऑप्शन को चूज तो कर लिया लेकिन प्रिपरेशन नहीं करी है, तो हम आपको रिकमेंड करेंगे PW की क्लासेस के बारे में। जनवरी के स्टार्टिंग में PW ने अपने प्लेटफॉर्म पर कुछ ऑप्शन सब्जेक्ट को लॉन्च किया था, लेकिन स्टूडेंट्स के डिमांड पर अभी उन्होंने ज्योग्राफी को, PSIR को और एंथ्रोपोलॉजी को, इनको भी लॉन्च कर दिया है, हिस्ट्री को भी लॉन्च कर दिया है। इंग्लिश में सारे के सारे कोर्सेस आ रहे हैं। इनका जो कोर्स है तीस जनवरी से स्टार्ट हो रहा है और जून के लास्ट तक ये जाएगा, करीब फाइव मंथ तक जाएगा। डेली मंडे से लेकर फ्राइडे तक डेली क्लास चलेगी, लाइव होंगी सारी की सारी क्लासेस। इनकी हमें जो खास बात लगी वो दो तीन चीजें। पहली चीज तो ये है, आपको हाई क्वालिटी के कंटेंट के साथ में, हाई क्वालिटी के टीचर्स के साथ में सारी क्लासेस मिल रही हैं, वो सारी क्लासेस लाइव हैं, रिकॉर्डेड नहीं है। दूसरा, आपको ऑप्शनल लोगे तो उसके टेस्ट सीरीज, उसके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर, सिलेबस पूरा और जो भी आपके डाउट सेशन होंगे वो सब कुछ कवर किया जाएगा। पीपीटी वगैरह मिलेगी क्लासेस के बाद में। इन सारी चीजों को ये नाइन थाउजेंड रुपए आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल का कूपन कोड KGM को यूज करोगे तो आपको फाइव हंड्रेड रुपए का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। आपने ऑप्शन का इंपॉर्टेंस तो देख लिया, बात करते हैं कि किस तरीके से ऑप्शन को चूज करना है। तो देखो, हम फाइव फैक्टर्स को हमेशा बताते हैं कि ये पांच फैक्टर आपके दिमाग में होने चाहिए जिस टाइम आप ऑप्शन को चूज कर रहे हो। पहला, आपको उस ऑप्शन में इंटरेस्ट है या नहीं। आप इस वजह से तो नहीं ले रहे कि दूसरा कोई ले रहा है। इंटरेस्ट आपका इतना गहन होना चाहिए कि बाई चांस आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन नहीं होता है, सेकंड में नहीं होता है, थर्ड में नहीं होता, तो तीन चार साल उस ऑप्शन को आप पढ़ सको, समझ सको, उसको डाइजेस्ट कर सको, उसको आप में इंटरेस्ट आए, मजा आए उसको पढ़ने में। दूसरा, वो स्कोरिंग है या नहीं। ऐसा ऑप्शन तो चूज कर ले इसको पढ़ने में बहुत मजा आ रहा है, अच्छा लग रहा है, कैरी ऑन कर सकता हूं, लेकिन वो स्कोरिंग नहीं है। ये कैसे पता पड़ेगा? आप पिछले चार पाँच छः साल के रिजल्ट को देखो कि कौन कौन से टॉपर्स के कितने कितने मार्क्स आए हैं, या जो आपके साथ के कोई भी सीनियर वगैरह हो उनके कितने मार्क्स आ रहे हैं और उसमें कितना पोटेंशियल है, ये चीज़ आपको देखनी है। ताकि जो भी ऑप्शन आप चूज कर रहे हो उसमें से दो में से कोई एक चीज़ आपके पास जरूर होनी चाहिए। या तो उस ऑप्शन में आपके बहुत अच्छे मार्क्स आ रहे हों, करीब 300 के आसपास या 280 के आसपास इतने मार्क्स आपके आ रहे हों, या वो ऑप्शन ऐसा हो जो आपके प्रीलिम्स के जीएस में या मेंस के जीएस में या आपके एसे में या आपके एथिक्स में, इनमें से किसी एक में भी आपकी हेल्प कर रहा हो। ऐसा ऑप्शन चूज मत कर लेना कि जो मतलब इन दोनों फैक्टर्स में से किसी एक पर भी खरा ना उतरे। या तो ऐसा ऑप्शन चूज करना जो प्रीलिम्स मेंस में आपकी हेल्प ना करे लेकिन उस ऑप्शन में इतने मार्क्स आ जाएंगे इसकी भरपाई कर दे, या उस ऑप्शन में थोड़े से कम मार्क्स आते हैं लेकिन प्रीलिम्स में आपकी हेल्प कर गया है, मेंस के अदर सब्जेक्ट्स में हेल्प कर गया है। तो इस चीज़ को सोच समझ के ही डिसीजन करना। तीसरी चीज़ देखनी है कि उसका एक अच्छा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है या नहीं, क्योंकि आपको 48 सब्जेक्ट होते हैं ऑप्शन में, ठीक है। हम आपको ऐसे कई सारे ऑप्शन के लिस्ट और नंबर बता सकते हैं कि जो ऑप्शन अच्छा है, इंटरेस्टिंग है, हाई स्कोरिंग भी है, लेकिन उसका एक अच्छा स्टडी मटेरियल अवेलेबल नहीं है। तो एक अच्छा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है या नहीं, उसकी टेस्ट सीरीज, उसका नोट्स, उसका स्टडी, उसकी स्टैंडर्ड बुक्स या उसके आंसर राइटिंग, उसके टीचर्स, कोचिंग, ये सारी चीज़ें अवेलेबल है या नहीं। अगर आप ये सारी चीज़ें ध्यान में रखोगे तो एक गलत डिसीजन हो सकता है। जैसे अगर आपको एक सब्जेक्ट के बारे में बताएं इंग्लिश, English बहुत वास्ट है और काफ़ी अच्छा है, हाई स्कोरिंग है, लेकिन उसकी कोई भी स्टैंडर्ड वर्क वगैरह नहीं है, अच्छे से नहीं होती। फिजिक्स का ले लो, केमिस्ट्री का ले लो, इन सब के लिए स्टूडेंट को खुद की स्टडी बनानी होती है। अगर आप खुद से पहले से कंफ्यूज हो तो इन सारे ऑप्शन को चूज करने से पहले एक बार जरूर सोचना। नेक्स्ट पॉइंट है कि आप जो भी ऑप्शन चूज कर रहे हो उसके एक बार सिलेबस और एक बार प्रीवियस क्वेश्चन पेपर एनालिसिस करना देख लो। जैसे हम आपको अपना एग्जाम्पल देते हैं, हमने डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग से किया, बीटेक सिविल इंजीनियरिंग से किया, सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस है हमें सिविल इंजीनियरिंग में, हमें अच्छे से आता है और सारी चीज़ें अच्छे से पता है कि किस तरीके से इंजीनियरिंग की पढ़ाई की जाती है, किस तरीके से क्या होता है, ठीक है। लेकिन जब हमने उसके UPSC का सिलेबस देखा सिविल इंजीनियरिंग का, क्योंकि ऑप्शन के तौर पे था उसमें, और उसके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देखे तो हम समझ गए कि हमारी कहाँ पे वीकनेस है, कहाँ पे हमारी स्ट्रेंथ है, हमें इसको चूज़ करना चाहिए या नहीं, कितनी इसकी डेप्थ है, कितनी क्या डायमेंशन है। और मैं साथ में क्या होता है कि जब आप प्रीवियस क्वेश्चन पेपर एनालिसिस कर रहे हो तो उसके आंसर्स भी देखना जरूर, ठीक है। उससे एक आपको आइडिया हो जाएगा कितनी डेप्थ में क्वेश्चन पूछ रहा है। अगर टेक्निकल होगा तो उसमें न्यूमेरिकल पोर्शन, थ्योरेटिकल पोर्शन होता है। अगर आपका आर्ट्स से रिलेटेड होगा तो बहुत सारी चीज़ें रटने वाली है या करंट अफेयर वाली है, ये सारी चीज़ें आपको सोच समझ के सिलेबस और प्रीवियस क्वेश्चन पेपर के हिसाब से ही आपको ये सारी चीज़ें डिसाइड करनी है, ठीक है। फिफ्थ फैक्टर जो होता है वो होता है कि आपका बैकग्राउंड क्या रहा है स्टडी में और आप कौन सा ऑप्शन चूज करने जा रहे हो, क्योंकि क्योंकि कई सारे बैकग्राउंड होते हैं। पहला एक आपका आर्ट्स का होता है जिसमें बी ए एम ए वगैरह करते हैं, दूसरा साइंस का होता है जिसमें आपका इंजीनियरिंग वगैरह होता है या आपका एम बी बी एस वगैरह होता है, तीसरा आपका कॉमर्स वगैरह का हो जाता है। तो इस तरीके से आपके जो सेक्शन होते हैं डिवाइडेड होते हैं। इनमें से आप कौन सा ऑप्शन चूज कर रहे हो, आप किस बैकग्राउंड से हो, कौन सा चूज कर रहे हो, इस चीज़ को थोड़ा सा समझ के चलना। एक जो टिप है वो ये है कि ऑप्शन चूज करने से पहले आपके अगर कोई सीनियर हो या कोई आपका फ्रेंड हो जो ऑप्शन चूज कर रहा हो तो उससे एक बार राय ले लेना, इन्फ्लुएंस्ड मत होना, राय ले लेना, या यूट्यूब पर देख लेना कौन कौन से ऑप्शन अच्छे हैं और कौन कौन से टॉपर्स ने लिए हैं। राय की बात कर रहे हैं हम, ये नहीं कह रहे उसने लिया तो मैं भी यही लूंगा, ठीक है, इस तरीके से नहीं करना है। अब बात करते हैं कौन कौन सी गलतियां आपको ऑप्शन चूज करते टाइम नहीं करनी है, which mistakes to avoid during choosing the option for UPSC preparation. सबसे पहले जो गलती करते हैं एस्पिरेंट वो ये होती है कि किसी भी टॉपर या किसी भी टीचर के हंड्रेड परसेंट इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं। जो टीचर ने कह दिया उसी ऑप्शन को ले लेंगे। टीचर तो रिकमेंड कर देगा, हो सकता है वो उसी सब्जेक्ट का टीचर हो जो आपको रिकमेंड कर दे और उसके स्टूडेंट बेस बढ़ जाए, पहला फैक्टर ये हो सकता है। दूसरा फैक्टर, क्योंकि उसकी कमांड उसी पर है तो उसको वही अच्छा लग रहा है, आपको किसी दूसरे की सलाह ना दे पा रहा हो। टॉपर्स का केस में ये हो सकता है कि जो टॉपर अपना, जिसको खुद को अच्छा लगा हो, उसकी खुद की स्ट्रेंथ है, खुद की वीकनेस है, उसको पता है मैं इसमें हाई स्कोर कर सकता हूँ या इसमें मेरा लो स्कोर हो सकता है। तो आप अपने हिसाब से जाना, किसी भी टीचर या किसी भी टॉपर के हिसाब से अपना डिसीजन हंड्रेड परसेंट मत करना कि ये टीचर ने कह दिया अब यही लूंगा, ये टॉपर ने कह दिया अब यही लूंगा। अपनी सोच समझ बुद्धि लगाना और जो फैक्टर्स आपको बता रहे हैं उनको जरूर फॉलो अप करना।
एक मिस्टेक ये मत करना कि ये मेरा फ्रेंड इस सब्जेक्ट को ले रहा है, या आपका कोई भी फ्रेंड हो सकता है, या आपका कोई सीनियर हो सकता है, तो मैं भी इसी को लूँ। उनसे आप सीख जरूर ले सकते हो, अगर वो समझदार हैं तो उनसे राय भी ले सकते हो। और एक गलतियां क्या होती है कि आपने अगर बहुत सोच समझ के कोई ऑप्शन चूज कर लिया है, आपको फिर डगमगाहट हो रही है कि मैं नहीं इस पे हो जाऊं, इस पे हो जाऊं, इस पे हो जाऊं, इस पे हो जाऊं, ऐसा मत करना। अगर दोनों ऑप्शन में उन्नीस बीस का अंतर हो या थोड़ा सा ज़्यादा का डिफरेंस हो तो भी ऑप्शन चूज मत करना। जब बहुत ज़्यादा का डिफरेंस हो तो ही ऑप्शन चेंज करने की कोशिश करना। अदरवाइज जो भी डिसीजन आपने बना लिया है पहले तो उसको सोच समझ के बनाओ, उसके बाद में जब आपने बना लिया है तो उसी पे स्ट्रिक्ट रहो, उसी की प्रिपरेशन करो, क्योंकि कोई भी कोई भी ऑप्शन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता, कोई भी ऑप्शन बहुत ज़्यादा बुरा नहीं होता। कुछ फैक्टर्स होते हैं जो आपको ध्यान में रखने होते हैं, और आप एक सीरियस एस्पिरेंट होंगे, समझदार एस्पिरेंट होंगे, तो उनको पहले से सोच समझ के चलेंगे, जैसा कि इस वीडियो में आपको बताया जा रहा है। एक पॉइंट आके ये फंसता है कि मैंने काफ़ी सारे ऑप्शन को चूज़ किया था, उनमें से कुछ ऑप्शन ऐसे हैं जिनको मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा हूँ। जैसे आपके पास 48 ऑप्शन होते हैं, उनमें से आपके पास दो तीन ऑप्शन ऐसे बचते हैं जिनमें से आप काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो, डिसीजन नहीं ले पा रहे हो। तो एक काम करना, जैसे मान के चलो आपके पास दो या तीन ऑप्शन है, तो आप उनके सिलेबस को देखो पहले, उनके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को देखो पाँच पाँच साल के, और उनके सोल्यूशन देखो, क्वेश्चन देखो, क्योंकि हमने पहले ही बताया ऑप्शन को चूज करना काफ़ी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। तो इसके लिए आपको थोड़ा एफर्ट देना पड़ेगा इफ यू आर कंफ्यूज, ठीक है। तो ये चीज़ समझ के चलना, आपको थोड़ा सा एफर्ट देना पड़ेगा, उसके सिलेबस देखो, उसके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देखो। उसके बाद में आपको अगर क्लियर डिसीजन नहीं हो रहा है तो उन दोनों या उन तीनों ऑप्शंस के दो दो चार चार चैप्टर पढ़ के देखो, कुछ बुक्स वगैरह परचेस कर लो या पीडीएफ वगैरह देख लो ऑनलाइन, जो भी स्टडी मटेरियल हो या जो भी आपके सीनियर हो, फ्रेंड हो, उनसे बुक्स वगैरह लेके थोड़ा सा पढ़ो, इंटरेस्ट वगैरह कितना आ रहा है, जिसमें आपको इंटरेस्ट आ जाए, जो आपके लिए कॉस्ट बेनिफिट रेशियो अच्छा दे रहा हो, जो आपको अच्छा लग रहा हो, जिसमें फील आ रहा हो, जिसमें मजा आ रहा हो और स्कोरिंग भी हो, ऐसे ऑप्शन को ही चूज करना। अदरवाइज बाद में आपको रिग्रेट होगा अगर आप जल्दीबाजी में किसी भी ऑप्शन को चूज कर लेते हो तो। अब डिस्कस करते हैं ऑप्शन के आंसर राइटिंग में और जीएस के आंसर राइटिंग में क्या डिफरेंस होता है। जैसे कि हमने लगाया आंसर, जीएस का मतलब है जीएस जो मेंस के हैं, जीएस वन टू थ्री फोर, जो आपका वन थाउजेंड मार्क्स का आएगा, ठीक है, एंड ऑप्शनल आपका 500 मार्क्स का आएगा। तो आपके जो जीएस की आंसर राइटिंग का जो लेवल होता है वो आपका ट्वेल्थ क्लास तक का लेवल होता है और ग्रेजुएशन का लेवल होता है। कुछ क्वेश्चंस का लेवल आपका ट्वेल्थ तक का रहेगा, कुछ आपका ग्रेजुएशन का रहेगा, यानी दोनों का कॉम्बिनेशन रहता है। बात करते हैं ऑप्शन के आंसर राइटिंग का लेवल आपको इस तरीके से रखना होगा कि जिसमें ग्रेजुएशन के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन तक के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसी कॉम्बिनेशन में आपके क्वेश्चन आते हैं, उसी कॉम्बिनेशन में आपको आंसर देना होता है, इसलिए थोड़ा सा लेवल अप करना पड़ता है आपको ऑप्शन के लिए। अब ऐसा भी नहीं है कि जो भी ऑप्शन के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो वो आपके जीएस में काम आ जाएगा, या जो भी जीएस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो वो ऑप्शन में काम आ जाएगा। दोनों का सेगमेंट, दोनों का लेवल अलग है। थोड़ा बहुत हेल्प कर सकता है बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए, बेसिक्स कंसेप्ट वगैरह के लिए, लेकिन सब कुछ नहीं कर सकता। ये जब आप प्रिपरेशन करोगे तो तब इस चीज़ को समझोगे। अब बात करते हैं कौन कौन से अच्छे ऑप्शन हैं जो आप UPSC के लिए चूज कर सकते हो। पहले बात करते हैं English Medium के लिए, फिर बात करते हैं Hindi Medium के लिए, ठीक है। English Medium के लिए आपके पास एक हिस्ट्री का ऑप्शनल होता है, एक ज्योग्राफी का होता है, एक आपका पी एस I R का होता है, एक आपका सोशोलॉजी का होता है, एक आपका पबेड का भी होता है। ये ऑप्शन ऐसे हैं जो आपके लिए काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन उससे पहले बताते हैं कि इनके अलावा भी आपके ऑप्शन सब्जेक्ट होते हैं जिनको आप कंसीडर कर सकते हो। ये हमने वो बताए हैं जो स्टूडेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा लेने की कोशिश करते हैं या ज़्यादा से ज़्यादा लेते हैं। हिंदी मीडियम में कौन कौन से ज़्यादा टॉप स्कोरिंग होते हैं? एक आपका हिंदी साहित्य होता है, सबसे बढ़िया जो माना जाता है हिंदी मीडियम के लिए। दूसरा जो होता है वो होता है आपका हिस्ट्री, तीसरा आपका मैथमेटिक्स भी हो सकता है। तो ये दो तीन ऑप्शन है। हिंदी मीडियम में क्या होता है, थोड़ी सी लिमिटेशन आ जाती है क्योंकि वो ज़्यादा स्कोरिंग नहीं हो पा रहा है, उतना अच्छा तगड़ा मटेरियल नहीं मिल पा रहा है जितना इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल है। एक ये भी दिक्कत आ जाती है। तो पहले बात करते हैं इंग्लिश मीडियम में जो ऑप्शनल हैं उनको चूज़ करने का क्या क्या आपका क्राइटेरिया होना चाहिए। पहला, अगर आप हिस्ट्री को चूज़ करते हो तो हिस्ट्री को चूज़ करने से पहले आपको ये समझना होगा कि आपको एक ऐसा सब्जेक्ट चूज़ करना है जो आपके अदर सब्जेक्ट्स जैसे हिस्ट्री के साथ में पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, ये थोड़ा सा लिंकेज होते हैं, तो उनकी कवरेज तो देगा लेकिन वो बहुत वास्ट है, बहुत बड़ा ऑप्शनल है, थोड़ा सा आपको उसमें रटना भी पड़ेगा। ये इसके नेगेटिव पॉइंट है। प्लस पॉइंट यही है कि आपके जीएस में भी हेल्प करेगा, प्रीलिम्स के जीएस में, मेंस के जीएस में, और थोड़ा थोड़ा कनेक्टिविटी देगा सारे सब्जेक्ट्स की। तो प्लस पॉइंट यही है कि अदर सब्जेक्ट्स में भी आपकी हेल्प करेगा, लेकिन नेगेटिव पॉइंट यही है थोड़ा सा बड़ा है, रटना पड़ेगा। बात करते हैं ज्योग्राफी की। ज्योग्राफी को ज़्यादातर वही स्टूडेंट लेते हैं जो थोड़े से बीटेक वाले बैकग्राउंड के होते हैं या साइंस वाले बैकग्राउंड के होते हैं, जिनकी एनालिटिकल पावर थोड़ी ठीक होती है और जिनको मैप वगैरह लेने में, मैप वगैरह पढ़ने में, एटलस वगैरह पढ़ने में थोड़ा सा मजा आता है। लेकिन आपको इसमें बताएं, इसमें भी आपको रटना पड़ेगा काफ़ी ज़्यादा सिलेबस, इसमें आपको मैप्स वगैरह रटने होंगे और जितनी भी नदियाँ वगैरह होते हैं, हिमालय वगैरह, जितने भी खनिज वगैरह, इन सब के लोकेशन वगैरह आपको ध्यान में रखने होंगे। इसमें भी काफ़ी बड़ा पॉइंट रटने वाला आता है, लेकिन ये भी हाई स्कोरिंग है जैसा हिस्ट्री की था। अब बात करते हैं इकोनॉमी की। इकोनॉमी को हम आपको रिकमेंड नहीं करेंगे क्योंकि इकोनॉमी में ना तो हिंदी में ही अच्छा ना इंग्लिश में ही अच्छा। अगर आपको फिर भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग विलिंग आ रही है या स्ट्रॉन्ग डिसीजन बन रहा है तो ही आप चूज़ करना, और रिस्क तो लेना ही होता है, लेकिन हमारी तरफ से इकोनॉमी की ज़्यादा बड़ी सलाह नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं पी एस I R यानी political science and international relations. क्या क्या प्लस पॉइंट है, क्या क्या नेगेटिव पॉइंट है। पहला प्लस पॉइंट तो यही है कि ये हाई स्कोरिंग है। दूसरा, करंट अफेयर से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं इसमें, क्योंकि करंट अफेयर को ही लिंकिंग करनी होती है। तीसरा, आपका पॉलिटी यानी पी एस I R को अगर आप एज ए ऑप्शन लेते हो तो आपका जी एस टू का सारा आ, मतलब पेपर लगभग इससे कवर हो जाएगा, बस स्टैंडर्ड का थोड़ा सा अंतर आएगा जो आपको आगे आपको वीडियो में बताएंगे, ठीक है। अगर आपको करंट अफेयर पढ़ने में डर लगता है, आप केवल काम चलाओ करंट अफेयर पढ़ते हो तो आप इसको चूज मत करो। अगर आपको एक ऐसा ऑप्शन चूज नहीं करना जो बहुत ज़्यादा डायनेमिक हो, जिसकी रेंज बहुत ज़्यादा हो, तो आप चूज मत करो। लेकिन हाँ, पी एस I R काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग है और आपके प्रीलिम्स के जीएस में, मेंस के जीएस में, इनमें तो हेल्प आपका करता ही करता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं एंथ्रोपोलॉजी के बारे में।
तो एंथ्रोपोलॉजी एक ऐसा ऑप्शन है जिसको साइंस बैकग्राउंड वाले लेना पसंद करते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा सा बायोलॉजी का सेगमेंट आता है। तो जो बायोलॉजी का सेगमेंट रहेगा और आप एक साइंस के स्टूडेंट होंगे तो उसको कनेक्ट कर जाएंगे। और दूसरी चीज़ कि इसको भी ज़्यादातर बीटेक वाले वगैरह लेते हैं, थोड़ा सा इसका सिलेबस छोटा होता है, लेकिन इसमें भी याद करना होता है, रटना होता है, और थोड़े से जो टर्म्स होती हैं टफ होती हैं, लेकिन हाई स्कोरिंग ये भी है, आप इसको समझ के चलना। नेक्स्ट बात करते हैं कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कैसा ऑप्शन है। तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो सिलेबस है वो तो छोटा है, लेकिन उसके डेप्थ बहुत ज़्यादा है। आपको ऐसा लगेगा पब्लिक पब एड जिसको बोलते हैं कि सिलेबस छोटा सा जल्दी कवर हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है, उसके अंदर डेप्थ काफ़ी ज़्यादा है और सिलेबस काफ़ी ज़्यादा पढ़ना पड़ता है उसके लिए, और काफ़ी अच्छी एक आंसर राइटिंग प्रदान करनी पड़ती है, क्योंकि और हाई स्कोरिंग वो भी है, जीएस में आपका वो भी हेल्प करता है। बात करते हैं सोशोलॉजी ऑप्शन कैसा है। सोशोलॉजी का भी सेम सीन है, इसमें आपको जो ह्यूमन होता है यानी सोसाइटी होती है उससे रिलेटेड ही आपको सारी की सारी स्टडी करनी होती है। एंड ये भी स्कोरिंग है English Medium में, और जीएस में भी आपका हेल्प करता ही करता है, थोड़ा सा एसए में कर देता है, एसए में भी कर देता है, एथिक्स में कर देता है, क्योंकि इसमें एक सोशल व्यू मिल जाता है, ह्यूमन व्यू मिल जाता है, जिससे आप कनेक्ट कर सकते हो अच्छे से, ठीक है। तो ये है ओवरव्यू जो English Medium वाले एस्पिरेंट्स जो सबसे ज़्यादा ऑप्शन लेते हैं उनमें से। इसके अलावा जो भी ऑप्शन है उनको आप खुद से चूज करना, खुद से डिसाइड करना। बाकी बात करते हैं Hindi Medium में कौन कौन से अच्छे हैं। तो Hindi Medium में आपका हिंदी साहित्य काफ़ी अच्छा ऑप्शन सब्जेक्ट है, जिसमें काफ़ी अच्छे मार्क्स आते हैं, 300 के आसपास तो आराम से आ जाते हैं, 280 या 320 इतने आराम से आ जाते हैं हिंदी साहित्य में। दूसरा हिस्ट्री काफ़ी अच्छा है Hindi Medium के लिए। तीसरा आपका मैथमेटिक्स भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। और Hindi Medium में लिमिटेशन है, इसमें ज़्यादा हाई स्कोरिंग है नहीं, आप इसमें ज्योग्राफी में भी ज़्यादा स्कोप नहीं है, इसमें आपका इकोनॉमी में ज़्यादा स्कोप नहीं है, समाजशास्त्र यानी सोशोलॉजी उसमें भी ज़्यादा नहीं है, पब एड में भी नहीं है। स्टूडेंट ले तो लेते हैं, जब भी ऑप्शन चूज कर रहे हो ना तो इस तरीके से ऑप्शन चूज करना कि जो भी आपका टॉपर हिंदी से निकला हो तो ही उसने रिकमेंड किया हो, जो भी टीचर हो वो उसी में पढ़ा रहा हो, ऐसा नहीं कि फ्लो में बहे जा रहे हो, ट्रेन में बहे जा रहे हो कि अगर इस टॉपर ने ये ले लिया तो मैं भी वही लूंगा। वो टॉपर किस मीडियम का है और आप किस मीडियम को, इसको सोच समझ के चलना, क्योंकि Hindi Medium में उतने ज़्यादा हाई स्कोरिंग ऑप्शन नहीं है, लिमिटेशन है। इन्फ्लुएंस्ड होने से पहले ये देख लेना उसका मीडियम कौन सा है। देखो जो हम आपको ओवरव्यू दे रहे हैं ना, एक ये आपको एक एनालिसिस करने का एक बेस प्रदान कर देगा, लेकिन इसके बाद में भी आपको डिटेल में खुद से रिसर्च करनी है, क्योंकि ये हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है। एक पॉइंट ऑफ व्यू से आप खुद का डिसीजन मत बनाओ, जैसे कि हमने वीडियो को पहले बताया था। आप अपना डिसीजन खुद से लो और उसमें अगर आप गलत भी साबित होते हो तो उसको इंप्रूव करने की कोशिश करना। उम्मीद करते हैं आपके लगभग सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट बचा है तो कमेंट सेक्शन में बताना। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। काफ़ी कम एस्पिरेंट चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, आप देख सकते हो कितने कम ने सब्सक्राइब किया। अगर कोई कमी है तो बताओ, उसको हम इंप्रूव करते हैं। और वीडियो को शेयर जरूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ में। लेफ्ट वाली वीडियो क्लिक करके जितने भी ऑप्शन सब्जेक्ट है उनके रिव्यू वाली वीडियोस को देख सकते हो, एंड राइट राइट वाली वीडियो क्लिक करके जितने भी स्ट्रेटजी गाइडेंस वाली वीडियोस हैं आप उनको देख सकते हो। और हमने वीडियो में जो आपको रिकमेंड किया था PW के ऑप्शन सब्जेक्ट्स के बारे में, आप उनको चेकआउट कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इसके साथ ही इस वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद।